नमस्कार दोस्तों, Pioneer Institute of Commerce में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, RECONSTITUTION OF PARTNERSHIP को ही कंटिन्यू करते हुए आज हम इस सेशन में treatment of undistributed profit and reserves को डिस्कस करेंगे। जैसा कि हमने लास्ट सेशन में डिस्कस किया था कि अगर प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में चेंज आने के कारण एक नई PARTNERSHIP जो है वो एग्जिस्टेंस में आती है, तो उस कारण यहाँ पे PARTNERSHIP फर्म के अंदर कुछ चेंजेस होती हैं। कुछ पार्टनर को यहाँ पे जो है नुकसान होता है, किसी पार्टनर को यहाँ पे जो है फ़ायदा हो सकता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे उसमें सैक्रिफाइस रेशो और गेनिंग रेशो निकालते हैं। फिर जिस पार्टनर ने सैक्रिफाइस किया होता है उसको कंपनसेट करने के लिए फिर फर्म के गुडविल की वैल्यूएशन की जाती है और उसके अकॉर्डिंग गेनिंग पार्टनर जो है वो सैक्रिफाइस करने वाले पार्टनर को कंपनसेट करता है। अब इसी कड़ी को जोड़ते हुए आज हम इस सेशन में डिस्कस करेंगे कि जब नई PARTNERSHIP फॉर्म की जाती है तो उस केस में जो पुराने अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट या रिजर्व के बैलेंस होते हैं उनको किस तरीके से ट्रीट किया जाता है। अब सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट या रिजर्व जो है वो क्या होते हैं। अब देखो, फर्म जो भी प्रॉफिट अर्न करती है, फर्म जो भी प्रॉफिट अर्न करती है उसके ऊपर राइट किसका होता है? पार्टनर्स का, ओनर्स का। बट फर्म कभी भी सारा का सारा प्रॉफिट जो है पार्टनर्स को डिस्ट्रीब्यूट नहीं करती। कुछ प्रॉफिट यहाँ पे वो बचा के रख लेती है ताकि आने वाले टाइम में अगर यहाँ पे कोई लाइबिलिटी पे करनी है वो लाइबिलिटी पे करने में आसानी हो, या अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए फंड्स की अगर ज़रूरत होती है तो वो फंड्स के उस समय शॉर्टेज ना आए। तो इसलिए यहाँ पे जो है कुछ प्रॉफिट जो है फर्म यहाँ पे बचा के रख लेती है और बाकी जो प्रॉफिट है वो पार्टनर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है। तो जो प्रॉफिट फर्म ने पार्टनर्स को डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया उसको हम बोलेंगे अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट। और जो अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट होता है वो किसी ना किसी रिजर्व के रूप में यहाँ पे फर्म के पास पड़ा रहता है। मतलब जिस पर्पज़ के लिए उसको स्पेंड करना है उसके लिए कई बार यहाँ पे जो है रिजर्व क्रिएट कर लिए जाते हैं। ठीक है, तो अब अगर हमें देखना है कि अगर PARTNERSHIP के अंदर चेंज आती है, पुराने एग्रीमेंट को ख़त्म करके एक नया एग्रीमेंट जो है बनता है जिसके कारण नई PARTNERSHIP बनती है, तो जो पुराने रिजर्व हैं, पुराना जो अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट है उसको कैसे ट्रीट किया जाता है। तो पहले हम समझ लेते हैं कि कौन कौन से पॉसिबल रिजर्व या अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट हमारा हो सकता है। अब देखो, यहाँ पे रिजर्व तो कई टाइप के होते हैं, फिर भी मेनली हमारा यहाँ पे जो है जनरल रिजर्व का बैलेंस हो सकता है। नंबर सेकंड, रिजर्व फंड का बैलेंस हो सकता है। Number third, profit and loss account या profit and loss appropriation account का बैलेंस हो सकता है। इसके अलावा वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व हो सकता है, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व का बैलेंस हो सकता है। इसके अलावा इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व हो सकता है, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व, ठीक है, या कोई और रिजर्व भी हो सकता है, बट मेनली यहाँ पे PARTNERSHIP के ये रिजर्व जो है होते हैं, ठीक है। इनके अलावा कोई और रिजर्व होगा तो उनका ट्रीटमेंट भी सेम होगा। तो अब ये यहाँ पे जो है डिफरेंट डिफरेंट पर्पज़ के लिए यहाँ पे ये रिजर्व बनाए जाते हैं। जनरल रिजर्व जो होता है ये हम किसी भी पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं, अपने बिजनेस की फ्यूचर की एक्टिविटी को एक्सपेंड करने के लिए इस फंड को हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, इस रिजर्व को यूज़ कर सकते हैं। रिजर्व फंड भी जनरल रिजर्व की तरह ही होता है, सिर्फ डिफरेंस क्या होता है कि कई बार हम यहाँ पे जो भी प्रॉफिट एज ए रिजर्व रखते हैं उसको बाहर कहीं दूसरी जगह इन्वेस्ट कर देते हैं ताकि उसके ऊपर एक्स्ट्रा इनकम आए। तो जो हम यहाँ पे रिजर्व बाहर कहीं दूसरी जगह इन्वेस्ट कर देते हैं तो उसको हम बोलते हैं रिजर्व फंड, ठीक है। इसके अलावा अगर हमने यहाँ पे कोई रिजर्व क्रिएट नहीं किया हुआ है बट पूरा प्रॉफिट यहाँ पे पार्टनर्स को नहीं बांटा तो वो balance profit and loss account के रूप में हमारे पास रहता है। इसके अलावा वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व बनता है। अब ये क्यों बनता है? वर्कर्स को कंपनसेट करने के लिए कि भाई अगर यहाँ पे ड्यूटी के दौरान अगर किसी वर्कर को कोई इंजरी हो जाती है उसको कंपनसेशन पे करने के लिए वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व जो है बनता है। ऐसे ही इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व होता है कि भाई जो हमने बाहर इन्वेस्टमेंट कर रखी है अगर उसकी वैल्यू में फ्लक्चुएशन होती है, ठीक है, क्योंकि इन्वेस्टमेंट की जो वैल्यू होती है वो मार्केट ट्रेंड के अकॉर्डिंग होती है, कभी वैल्यू बढ़ जाती है कभी कम हो सकती है। तो उस केस में यहाँ पे जो भी लॉस होगा, अगर इन्वेस्टमेंट की वैल्यू में फ्लक्चुएशन हो रही है, कम ज़्यादा हो रही है, उस कारण अगर लॉस होता है उस लॉस को कवर करने के लिए ये फंड बनाया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे कई सारे फंड जो है या रिजर्व जो है वो PARTNERSHIP क्रिएट कर सकती है और ये सारे के सारे रिजर्व जो होते हैं ये प्रॉफिट में से ही क्रिएट किए जाते हैं, ठीक है। तो अब क्योंकि ये प्रॉफिट का ही पोर्शन होता है जो फर्म के पास पड़ा हुआ है जिसको फर्म ने फ्यूचर में यूज करना है, इसलिए इनको हम अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट भी कह सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये उठता है कि अगर यहाँ पे PARTNERSHIP के अंदर चेंज आती है, नई PARTNERSHIP फॉर्म की जाती है, तो जो पुराने रिजर्व होते हैं, पुराने यहाँ पे जो अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट होता है उसको यहाँ पे किस तरीके से ट्रीट किया जाए। अब देखो उसको हम दो तरह से ट्रीट कर सकते हैं। ट्रीटमेंट ऑफ, चलो खाली रिजर्व लिख लेते हैं, ट्रीटमेंट ऑफ रिजर्व। इनको हम दो तरह से यहाँ पे ट्रीट कर सकते हैं अगर यहाँ पे नई PARTNERSHIP फॉर्म की जाती है।
तो जो भी हमारे अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट होंगे या रिजर्व के बैलेंस होंगे उसको दो तरह से हम ट्रीट कर सकते हैं, ठीक है। या तो जितने भी हमारे रिजर्व के बैलेंस होंगे, अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट होगा, वो हम पार्टनर्स को उनकी ओल्ड रेशो में डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, ओल्ड रेशो में उनको बांट देते हैं ताकि उनके बीच में कोई डिस्प्यूट पैदा ना हो, ठीक है। या कई बार क्या होता है कि पार्टनर चाहते हैं कि जो रिजर्व है वो बुक्स के अंदर ख़त्म ना किए जाएँ। अगर पार्टनर ये चाहते हैं कि बुक्स के अंदर यहाँ पे रिजर्व ख़त्म ना किए जाएँ, उस केस में फिर हम यहाँ पे उनको पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट नहीं करते। उस केस में यहाँ पे जिस पार्टनर को नुकसान होता है उसको फिर गेनिंग पार्टनर जो है कंपनसेट करता है, उसका जो प्रोपोर्शनेट शेयर बनता है रिजर्व के अंदर, तो गेनिंग पार्टनर के अकाउंट से निकाल के सेक्रीफाइस करने वाले पार्टनर के कैपिटल अकाउंट में उसको ट्रांसफर किया जाता है, ठीक है। तो अब इनका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट हम कैसे देते हैं, वन बाय वन इनको डिस्कस कर लेते हैं। तो पहले हम बात करेंगे कि अगर यहाँ पे सारे रिजर्व या अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट हम पार्टनर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, उस केस में किस तरीके से बुक्स में यहाँ पे वो ट्रांजैक्शन हम रिकॉर्ड करते हैं। अब पहला तो क्वेश्चन ये यहाँ पे ये भी अराइज होता है कि भाई हम रिजर्व जो है पार्टनर्स को बांटते ही क्यों हैं, ठीक है। तो अब इसमें देखो यहाँ पे ये हमारे मेन 5 टाइप के रिजर्व होते हैं। तो फिलहाल अभी मैं बात करूंगा, जो आपको मैं अकाउंटिंग ट्रीटमेंट बताऊंगा वो पहले 3 रिजर्व के बारे में बताऊंगा। बाकी ये 2 रिजर्व है इसको भी वैसे ही हम ट्रीट करते हैं, बट इसमें थोड़ा सा यहाँ पे चेंज आता है, ठीक है। इसमें यहाँ पे ट्रीटमेंट में थोड़ी सी चेंज आती है, इसलिए इनको हम बाद में वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो पहले अभी हम बात करेंगे पहले 3 टाइप के रिजर्व की, कि अगर जनरल रिजर्व है, रिजर्व फंड का बैलेंस है, या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का क्रेडिट बैलेंस है, ठीक है। क्रेडिट बैलेंस का मतलब हो गया ये हमारा वो प्रॉफिट है जो भी डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया, क्योंकि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का क्रेडिट बैलेंस ही प्रॉफिट होता है, अगर डेबिट तो लॉस होता है। तो पहले हम ये पहले तीन फंड्स ही यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो पहले हम समझते हैं कि जो अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट है या रिजर्व के जो बैलेंस है वो पार्टनर्स को बांटे क्यों जाते हैं। एग्जाम्पल देके आपको समझाता हूँ। मान लो यहाँ पे 2 पार्टनर हैं, इनका यहाँ पे जो एक जनरल रिजर्व है, ठीक है, कोई भी रिजर्व हो सकता है। जनरल रिजर्व जो है इसका बैलेंस जो है वो 10,000 है, बैलेंस ऑफ जनरल रिजर्व। इनकी यहाँ पे जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो जो है ये 1:1 है, ठीक है, 1:1 है। अब इन्होंने डिसाइड किया कि भाई यहाँ पे इस रेशियो को हम चेंज कर लेते हैं, ठीक है, इस रेशियो को हम चेंज कर लेते हैं। अब नई रेशियो इन्होंने यहाँ पे जो है डिसाइड की कि अब यहाँ पे ये प्रॉफिट 2:1 की रेशियो में बांटेंगे। ठीक है, ये भी मिटा ही देते हैं। दो पार्टनर ए एंड बी, इनका यहाँ पे जो जनरल रिजर्व का बैलेंस है वो 10,000 है। इनकी जो रेशियो थी प्रॉफिट बांटने की 1:1 है। अब इन्होंने डिसाइड किया कि इस रेशियो को चेंज करते हैं, नई रेशियो जो है उसके जरिए हम प्रॉफिट बांटेंगे। तो न्यू रेशियो उन्होंने निकाली 2:1। ठीक है, तो ये ऊपर वाली क्या होगी, ओल्ड रेशियो। तो अब देखते हैं यहाँ पे कि भाई अगर ratio profit sharing ratio change होती है तो उसका क्या इंपैक्ट पड़ता है। इस रेशियो को चेंज करने से पहले देखो रिजर्व के ऊपर यहाँ पे इन दोनों का राइट कितना कितना बनता है, क्योंकि आपको ये पता होना चाहिए यहाँ पे प्रॉफिट जो होता है, प्रॉफिट के ऊपर राइट किसका होता है, ओनर का होता है। चाहे वो फर्म के पास पड़ा हुआ है, चाहे फर्म ने यहाँ पे बांट दिया है, उसके ऊपर राइट ओनर्स का ही होता है। इसलिए यहाँ पे रिजर्व के रूप में जितना भी प्रॉफिट फर्म के पास पड़ा होता है उसके ऊपर राइट ओनर का होता है, ओनर का हक पूरा उसके ऊपर होता है। इसलिए यहाँ पे अगर कल को मान लो फर्म बंद होती है तो वो जितने भी रिजर्व होते हैं या अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट होता है वो ओनर्स को बांटा जाता है, पार्टनर्स को बांटा जाता है उनके यहाँ पे प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में। अब ओल्ड रेशो के मुताबिक देखें तो इनका कितना शेयर बनता है, प्रॉफिट में जो इनका शेयर बनता है, सॉरी रिजर्व में जो इनका शेयर बनता है वो 5,000 5,000 ही बनता है, क्योंकि इक्वल पार्टनर है, दोनों इक्वल पार्टनर हैं, तो इसलिए यहाँ पे जो रिजर्व में इनका शेयर बनता है ओल्ड रेशो के मुताबिक 5,000 5,000 ही बनता है। ठीक है, इसको हम कह सकते हैं ओल्ड शेयर। अगर प्रॉफिट शेयरिंग रेशो चेंज होती है तो देखो उनका यहाँ पे जो है क्या शेयर बनता है, न्यू शेयर। अब 2:1 की रेशो में ये 10,000 को अगर बांटें तो 2/3 ए का, 1/3 किसका है, बी का, तो ये बनता है हमारा 6,667, ये बनता है 3,333। ठीक है, 1/3। नई प्रॉफिट शेयरिंग रेशो आने के बाद अब देखो किसको फ़ायदा हो रहा है किसको नुकसान हो रहा है। इस रेशो से पहले दोनों पार्टनर्स का रिजर्व के ऊपर 5,000 5,000 का राइट था। नई रेशो आने के बाद इसका जो क्लेम है रिजर्व के वो बढ़ गया, 6,667 इसके हिस्से में आ रहा है, इसके हिस्से में आ रहा है 3,333। इसका मतलब बी को नुकसान हो रहा है, ए को यहाँ पे फायदा हो रहा है। ठीक है ना, जबकि यहाँ पे ये रिजर्व जो है ये नई PARTNERSHIP को फॉर्म करने से पहले का है, तो इसलिए यहाँ पे इसके ऊपर यहाँ पे सभी पार्टनर्स का पुरानी रेशो के मुताबिक ही राइट बनता है। ठीक है, अगर नई रेशो के मुताबिक अगर देखेंगे तो उस केस में बी को नुकसान हो रहा है, तो फ्यूचर में इनके बीच में डिस्प्यूट पैदा हो सकता है अगर यहाँ पे ये जो रिजर्व के बैलेंस है इनका यहाँ पे जो है सेटल नहीं किया जाए। इसलिए यहाँ पे जो है जो भी यहाँ पे अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट या रिजर्व के बैलेंस होते हैं नई PARTNERSHIP बनने के टाइम वो रिजर्व वो बैलेंस जो है पुराने पार्टनर्स को यानी कि पार्टनर्स को ओल्ड रेशो में डिस्ट्रीब्यूट कर दिए जाते हैं, ताकि किसी को भी यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा बेनिफिट ना मिले या किसी को यहाँ पे जो कोई एक्स्ट्रा लॉस ना हो, ठीक है। इसलिए यहाँ पे रिजर्व के बैलेंस जो है वो पार्टनर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर दिए जाते हैं और उनकी ओल्ड रेशो में ही उनको डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था कि इनका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट हम दो तरह से दे सकते हैं। अगर सारे पार्टनर्स मान जाते हैं कि भाई जो पुराने रिजर्व है, पुराना जो अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट है उसको यहाँ पे आपस में डिस्ट्रीब्यूट कर लिया जाए, फिर तो हम यहाँ पे जो उनको ओल्ड रेशो में उनको डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, ठीक है। तो ओल्ड रेशो में अगर डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो इसका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट क्या होगा? तो सबसे पहले जर्नल बुक में हमें इसकी एंट्री डालनी है, उसके बाद फिर लेजर में इनकी पोस्टिंग होती है। अब अगर सारे रिजर्व हमें यहाँ पे पार्टनर्स को डिस्ट्रीब्यूट करने हैं तो डिस्ट्रीब्यूट करने का मतलब हो गया कि जितने भी रिजर्व के बैलेंस है, अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट के बैलेंस है, वो सारे के सारे पार्टनर्स की ओल्ड रेशो में उनके कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए जाएंगे, ठीक है। क्योंकि पार्टनर्स को जो भी मिलेगा वो पार्टनर उसके कैपिटल अकाउंट में डाल दिया जाता है और जब पार्टनर को जरूरत पड़ती है उसी अकाउंट के जरिए वो पैसा अपने बिजनेस से विड्रा कर लेता है, जिसको हम ड्राइंग्स बोलते हैं। तो अब हमें देखना है कि इसकी जर्नल एंट्री क्या होगी। मान लो यहाँ पे रिजर्व है, इसको पार्टनर्स को बांटना है, ठीक है। अब पार्टनर्स को बांटना है, एक अकाउंट इसमें रिजर्व हो गया, दूसरा हो गया पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट, ठीक है। जब भी हम जनरल एंट्री करते हैं तो पहले हम देखते हैं यहाँ पे कि इस ट्रांजैक्शन के अंदर कौन कौन से अकाउंट इन्वॉल्व हैं, उनकी नेचर फाइंड आउट करते हैं, फिर रूल के मुताबिक यहाँ पे जो है अपनी जर्नल एंट्री जो है वो तैयार करते हैं। तो अब टू अप्रोचेज है, ट्रेडिशनल अप्रोच और मॉडर्न अप्रोच। अब हम मॉडर्न अप्रोच के मुताबिक आपको बताता हूँ कि किस तरीके से जनरल एंट्री बनती है, ठीक है, क्योंकि उसको अप्लाई करना थोड़ा सा आसान है। अगर ट्रेडिशनल अप्रोच से भी करेंगे तभी रिजल्ट हमारा सेम आएगा। मॉडर्न अप्रोच में हम क्या करते हैं, अपने अकाउंट्स को कैसे क्लासीफाई करते हैं। हमारे अकाउंट्स में 5 टाइप के होते हैं, एसेट्स, लाइबिलिटी, कैपिटल, एक्सपेंसेस और इनकम अकाउंट। तो ये 5 टाइप के अकाउंट हो सकते हैं अगर मॉडर्न अप्रोच को हम अप्लाई करें जनरल एंट्रीज करने के लिए। ये ऑलरेडी हम पहले के लेक्चर्स में डिस्कस कर चुके हैं। तो अब हमें सबसे पहले देखना है कि हमारे यहाँ पे ये जो बैलेंस है ये कौन, इनकी नेचर क्या है। जो रिजर्व होता है बिजनेस के अंदर, जो भी अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट पड़ा है, रिजर्व पड़ा है, वो उस बिजनेस की लाइबिलिटी होती है। लाइबिलिटी क्यों होती है? क्योंकि वो प्रॉफिट जो है वो ओनर का है। ओनर का प्रॉफिट अगर बिजनेस ने अपने पास रखा हुआ है, इसका मतलब वो लाइबल है यहाँ पे वो ओनर को पे करने के लिए। तो जब तक वो प्रॉफिट जो है ओनर अपने मतलब बिजनेस अपने ओनर को नहीं देता है तब तक उसकी वो लाइबिलिटी रहती है। तो रिजर्व कोई भी होगा, किसी फॉर्म में होगा, वो बिजनेस की लाइबिलिटी होती है, ठीक है। और दूसरा हमारा कैपिटल अकाउंट, क्योंकि ये रिजर्व हमने ओनर्स को बांटने हैं और ओनर्स का अकाउंट कौन सा होता है, कैपिटल। अब इनका रूल क्या होता है, लाइबिलिटी और कैपिटल का रूल सेम होता है कि लाइबिलिटी और कैपिटल जब जब बढ़ती है क्रेडिट, कम होती है तो डेबिट। अब यहाँ पे रिजर्व वाली लाइबिलिटी हमारी कम हो रही है क्योंकि हम इनको पार्टनर्स को बांट रहे हैं, इसको क्या करेंगे, डेबिट।
और पार्टनर को जब ये रिजर्व बढ़ेगा तो इनकी कैपिटल का बैलेंस बढ़ जाएगा, क्योंकि इनके कैपिटल अकाउंट में ये रिजर्व डाल दिया जाएगा और जब उनको जरूरत पड़ेगी वो अपने अकाउंट से निकालते रहेंगे। तो इसका मतलब जब रिजर्व हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे पार्टनर्स को तो उनकी कैपिटल बढ़ जाएगी, तो कैपिटल बढ़ेगी तो उसको हम क्या कर देंगे, क्रेडिट। ठीक है, तो एक चीज़ का आपने ध्यान और रखना है कि कई बार हमने यहाँ पे करंट अकाउंट भी ओपन किए होते हैं, क्योंकि ये डिपेंड करता है कि पार्टनर्स की कैपिटल को हमने क्या ट्रीट किया है। अगर पार्टनर की कैपिटल को हम फ्लक्चुएटिंग मानते हैं फिर तो हर पार्टनर का खाली कैपिटल अकाउंट ही होगा, तो जो भी रिजर्व है वो कैपिटल अकाउंट में चला जाएगा। बट अगर यहाँ पे पार्टनर्स की कैपिटल फिक्स्ड है, उस केस में हमने कैपिटल अकाउंट के साथ साथ करंट अकाउंट भी ओपन किया होगा, तो कैपिटल अकाउंट में खाली कैपिटल आती है, बाकी जो भी ट्रांजैक्शन है वो सारी किसमें आती है, करंट अकाउंट की, करंट अकाउंट के अंदर। तो क्वेश्चन के मुताबिक देख लेंगे, जो अकाउंट वहाँ पे होगा उसमें यहाँ पे उसको हमें ट्रांसफर कर देना, उसमें उसको क्रेडिट कर देना है। ठीक है, तो एंट्री क्या बन गई है, जितने भी रिजर्व होंगे उनको हम डेबिट करेंगे। तो यहाँ पे खाली मैं रिजर्व ही लिख रहा हूँ, तो रिजर्व का मतलब हो गया चाहे वो जनरल रिजर्व है, चाहे वो रिजर्व फंड है, चाहे वो यहाँ पे वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व है, कोई भी रिजर्व होगा तो उसको हम डेबिट करेंगे। Reserve account DR to partners, जितने भी पार्टनर्स होंगे उनके कैपिटल अकाउंट को या करंट अकाउंट को क्रेडिट कर देंगे, और जो ओल्ड रेशो होगी ओल्ड रेशो में यहाँ पे ये रिजर्व जो है डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। ठीक है, एक ट्रीटमेंट तो ये हो गया कि जो भी अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट है या रिजर्व है तो वो हम यहाँ पे पार्टनर्स को जब डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, ठीक है, तो उसकी जनरल एंट्री ये आ गई। दूसरा ट्रीटमेंट है कि कई बार सारे पार्टनर्स मिलकर ये डिसाइड करते हैं कि रिजर्व को ख़त्म नहीं करेंगे। ठीक है, रिजर्व जो है बुक में एग्जिस्ट करेगा, रिजर्व हम ख़त्म नहीं करेंगे। उस केस में यहाँ पे जो है किस तरीके से इसका ट्रीटमेंट दिया जाता है, क्योंकि जब प्रॉफिट शेयरिंग रेशो चेंज होती है तो किसी पार्टनर को नुकसान, किसी को फ़ायदा है। अगर यहाँ पे ये रिजर्व आपस में डिस्ट्रीब्यूट नहीं करते ओल्ड रेशो में तो सेक्रीफाइस करने वाले पार्टनर को नुकसान हो जाएगा। ठीक है, उसको प्रॉफिट का तो नुकसान हुआ ही हुआ है, उसको रिजर्व का भी नुकसान हो जाएगा। तो इसलिए इस केस में अगर यहाँ पे रिजर्व के बैलेंस खत्म नहीं किया जाता बुक्स के अंदर, पार्टनर्स चाहते हैं कि रिजर्व के बैलेंस बने रहें, उस केस में फिर जो गेनिंग पार्टनर होता है उसको यहाँ पे सेक्रीफाइसिंग पार्टनर को कंपनसेट करना होता है। ठीक है, तो वो हम देखते हैं यहाँ पे कि उस केस में यहाँ पे सेक्रीफाइस करने वाले पार्टनर को प्रोपोर्शनेट कितना लॉस हो रहा है, तो वो गेनिंग पार्टनर के कैपिटल अकाउंट से निकाल के फिर सेक्रीफाइस करने वाले पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में उतना अमाउंट ट्रांसफर किया जाता है। ठीक है, उस केस में जनरल एंट्री क्या बनेगी, अब ये भी आपको एग्जाम्पल के साथ ही बताना पड़ेगा। मान लो यहाँ पे जैसे ये अपना जनरल रिजर्व का बैलेंस है 10,000, ठीक है, मान लो ए ने सेक्रीफाइस किया अपना प्रॉफिट 1/3, ए ने सेक्रीफाइस किया 1/3 और मान लो बी का गेन हो गया, क्योंकि एक का अगर सेक्रीफाइस है दूसरे का क्या हो गया गेन। ए ने सेक्रीफाइस किया क्योंकि ए की जो मतलब जो नई रेशो आई उसके मुताबिक यहाँ पे हमने कैलकुलेट करके देखा ए ने 1/3 प्रॉफिट अपना सेक्रीफाइस किया और बी को उसमें फ़ायदा हुआ। तो अब यहाँ पे जिसको फ़ायदा हुआ वो सेक्रीफाइस करने वाले पार्टनर को कंपनसेट करेगा अगर यहाँ पे वो रिजर्व के बैलेंस अपनी बुक्स में ख़त्म नहीं करते। तो इसका मतलब 10,000 का हम 1/3 निकालेंगे, वो आ गया 3,333, ठीक है। अब यहाँ पे ए को जो है रिजर्व के कारण इतना नुकसान हो रहा है क्योंकि रिजर्व इन्होंने बांटे नहीं है, जिसके कारण यहाँ पे ए का जो है इतना रिजर्व जो है उसका ऊपर शेयर कम हो जाएगा और बी को उतना ही फायदा हो जाएगा। इसलिए यहाँ पे जो है अब बी जो है वो ए को कंपनसेट करेगा, तो बी के कैपिटल अकाउंट में से इतना अमाउंट निकाल के ए के कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर किया जाएगा, ठीक है। तो उस केस में एंट्री क्या बनेगी, क्योंकि दोनों के कैपिटल अकाउंट इसमें इन्वॉल्व है, जिसकी कैपिटल बड़ी क्रेडिट और जिसकी कैपिटल कम होगी डेबिट। बी की कैपिटल इसमें कम हुई तो बी के कैपिटल अकाउंट को डेबिट करेंगे, B's capital account DR और ए's कैपिटल अकाउंट क्रेडिट, ठीक है। ए को मिल रहा है, ए को यहाँ पे जो है जो भी अमाउंट बी से मिलेगा उसके कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा, उसकी कैपिटल बढ़ जाएगी, और बी जो है उसके कैपिटल अकाउंट से ये अमाउंट निकलेगा तो उसकी कैपिटल कम हो जाएगी। तो उस केस में एंट्री बन गई B's capital account DR to A's capital account. हम ये भी कह सकते हैं gaining partners capital account DR to sacrificing partners capital account, ठीक है। ये एंट्री बनती है। यहाँ पे मैंने आपको एग्जाम्पल के साथ समझाया, तो बाकी इस तरीके से आप लिख सकते हो gaining partners capital account DR to sacrificing partners capital account, ठीक है। करंट अगर करंट अकाउंट होगा तो करंट अकाउंट आएगा, करंट अकाउंट नहीं है फिर हम कैपिटल अकाउंट ही लिखते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे जो है हम अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट और रिजर्व को ट्रीट करते हैं। तो डिपेंड करता है कि हमने वो सारा का सारा रिजर्व पार्टनर्स को बांटना है कि रिजर्व जो है वो अपनी बुक्स में ख़त्म नहीं करने हैं। तो जो क्वेश्चन में होगा उसके मुताबिक हम यहाँ पे इसको इस तरीके से ट्रीट कर देते हैं, ठीक है। कोई भी रिजर्व होगा उसको इसी तरीके से ट्रीट किया जाता है। अब मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि मेनली PARTNERSHIP फर्म कोई भी है तो मेनली वो 4-5 टाइप के उनके रिजर्व हो सकते हैं, ठीक है। जिसमें पहला आ गया रिजर्व, जनरल रिजर्व, दूसरा रिजर्व फंड, तीसरा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का क्रेडिट बैलेंस, या केवल profit and loss appropriation account भी लिखा होता है, ठीक है। इसके अलावा दो रिजर्व और थे, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व और इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व। उन रिजर्व को भी ऐसे ही हम ट्रीट करते हैं, बट उसमें थोड़ा सा फ़र्क आता है, उसमें थोड़ा सा ट्रीटमेंट थोड़ा अलग हो जाता है। तो अब वन बाय वन उनके बारे में हम डिस्कस करते हैं कि अगर वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व है तो उसको किस तरीके से ट्रीट किया जाता है, या इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व है उसको कैसे ट्रीट किया जाता है। तो पहले हम ले लेते हैं वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व को, ठीक है। चलो इसको भी मिटा देते हैं। अब वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व, अब जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ कि वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व या वर्कमैन कंपनसेशन फंड क्यों बनता है कि अगर वर्कर्स को यहाँ पे अपनी ड्यूटी के दौरान कोई इंजरी हो जाती है उसको कंपनसेट करने के लिए ये जो रिजर्व है ये क्रिएट किया जाता है, ठीक है। कि अचानक उस समय यहाँ पे फॉर्म के ऊपर बर्डन ना पड़ जाए तो पहले ही यहाँ पे प्रोविजन रखा जाता है कि कल को अगर किसी वर्कर को इंजरी होती है उसको कंपनसेट करने के लिए हमें कोई प्रॉब्लम ना आए। तो अगर वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व का बैलेंस है तो इसको कैसे ट्रीट करना है। सबसे पहले आपने एक चीज़ देखनी है कि भाई इस रिजर्व के अगेंस्ट कोई लाइबिलिटी तो नहीं है, ठीक है। फॉर एग्जांपल मान लो मैं कहता हूँ ये हमारा जो रिजर्व है वो 10,000 का है, ठीक है। इसके अंदर जो बैलेंस है वो 10,000 है। अब ये रिजर्व जो है अब हमें अगर पार्टनर्स को डिस्ट्रीब्यूट करना है, मान लो यहाँ पे नई PARTNERSHIP फॉर्म हुई जिसके कारण यहाँ पे ये रिजर्व जो है उनको डिस्ट्रीब्यूट करना है, उनको आपस में बांटना उनकी ओल्ड रेशो में। बांटने से पहले आपने ये देखना है कि भाई इसके अगेंस्ट कोई लाइबिलिटी तो नहीं है, यानी कि किसी वर्कर्स को कोई पेमेंट तो नहीं करनी है। अगर करनी है तो आपने वो अमाउंट इसमें से निकालना है, जो बाकी बचेगा फिर वो हम पार्टनर्स को ओल्ड रेशो में डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं अगर रिजर्व उनको बांटना है, ठीक है। और अगर नहीं बांटना है, रिजर्व ख़त्म नहीं करने हैं, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व जो है वो बुक में ख़त्म नहीं करना है, उस केस में फिर जो गेनिंग पार्टनर होगा वो सेक्रीफाइस करने वाले पार्टनर को यहाँ पे कंपनसेट करेगा, जितना उसका प्रोपोर्शनेट शेयर होगा फिर वो गेनिंग पार्टनर के कैपिटल अकाउंट से निकाल के सेक्रीफाइस करने वाले कैपिटल अकाउंट पार्टनर के कैपिटल अकाउंट में डाला जाएगा, ठीक है। यानी कि ट्रीटमेंट वैसे ही करना है, सिर्फ एक ही इसमें डिफरेंस आ रहा है कि ये रिजर्व बांटने से पहले या इसको ट्रीट करने से पहले हमें देखना है कि इसके अगेंस्ट कोई लाइबिलिटी अगर होगी तो वो लाइबिलिटी इसमें से निकाल देनी है, ठीक है। मान लो मैं कहता हूँ यहाँ पे कि वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व जो है इसके अगेंस्ट 1000 की लाइबिलिटी है कि हमने वर्कर्स को यहाँ पे जो कंपनसेशन पे करनी है वो 1000 है, ठीक है। वर्कर्स कंपनसेशन कि वर्कर्स को जो हमें कंपनसेशन पे करनी है वो 1000 है। अब हमें यहाँ पे इसका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट यानी कि इसकी जनरल एंट्री करनी है तो कैसे करेंगे।
सबसे पहले वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व को डेबिट करेंगे, क्योंकि ये हमारे यहाँ पे जो रिजर्व है वो खत्म हो रहा है। मान लो ये रिजर्व हमने पार्टनर्स को डिस्ट्रीब्यूट करना है उनकी ओल्ड रेशो में, उस केस में जो वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व है इसका बैलेंस खत्म हो रहा है, तो ये लाइबिलिटी होती है। लाइबिलिटी अगर बढ़ेगी क्रेडिट में, कम होगी तो डेबिट में, तो ये कम हो रही है, इसको हम क्या करेंगे, debit. Workman compensation reserve account DR to, ये जो हमने यहाँ पे वर्कर्स को कंपनसेशन पे करनी है, अभी की नहीं है, वो इसी में से पे करनी है। इसका मतलब ये लाइबिलिटी खत्म हो रही है और ये लाइबिलिटी हमारी अराइज हो रही है, ठीक है, यानी कि एक तरह का जो कंपनसेशन है वो आउटस्टैंडिंग है। तो अगर ये लाइबिलिटी अराइज हो रही है इसको हम क्या करें, क्रेडिट, क्योंकि लाइबिलिटी बढ़ेगी तो क्रेडिट। तो ये बनता है वर्कमैन, इसको बोलते हैं वर्कमैन कंपनसेशन पेबल अकाउंट, ठीक है। पे कर दिया फिर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर पे नहीं किया है तो ये हमारी लाइबिलिटी, और जब तक लाइबिलिटी रहेगी तब तक हमारी बुक्स में यहाँ पे वो इस हेडिंग के अंदर रहेगी, वर्कमैन कंपनसेशन पेबल अकाउंट। पूरा अमाउंट 10,000 है यहाँ पे, तो कंपनसेशन कितनी है 1,000। 10,000 में से 1,000 माइनस करके जो बाकी 9,000 बच गया, अब वो पार्टनर्स को हम डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। जब पार्टनर को बांटेंगे उनकी कैपिटल बढ़ जाएगी, तो ये लिख देंगे to partners capital public current account. तो जो उनकी ओल्ड रेशो होगी उसी रेशो में हम यहाँ पे इनको डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, ठीक है। अगर पार्टनर्स को यहाँ पे ये रिजर्व बांटना है, क्लियर है। और अगर पार्टनर को ये रिजर्व नहीं बांटना है, यानी कि पार्टनर्स चाहते हैं कि ये रिजर्व खत्म ना हो बुक्स के अंदर, उस केस में 1,000 तो चला जाएगा वर्कमैन कंपनसेशन पेबल अकाउंट में, और जो सेक्रीफाइस करने वाला पार्टनर होगा फिर हम देखेंगे कि उसको यहाँ पे उसने कितना सेक्रीफाइस किया, उसके कारण यहाँ पे जो है जो रिमेनिंग 9,000 बचा उसमें उसका कितना शेयर बनता है, ठीक है। जितना उसने सेक्रीफाइस किया उसके अकॉर्डिंग उसका प्रोपोर्शनेट शेयर निकाल के गेनिंग पार्टनर के कैपिटल अकाउंट को डेबिट करेंगे, और जो सेक्रीफाइस करने वाला पार्टनर उसको क्या करेंगे, क्रेडिट। तो यानी कि उस केस में एंट्री इस तरीके से बनेगी कुछ, गेनिंग पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट या current account DR to sacrificing partners capital account या करंट अकाउंट। देख लो एंट्री बिल्कुल सेम है, ठीक है, सिर्फ डिफरेंस क्या है, अब यहाँ पे हमने जो इसका प्रोपोर्शनेट लॉस होगा वो निकालना है, ठीक है, वो यहाँ पे जो है डेबिट क्रेडिट करना है। और प्रोपोर्शनेट लॉस किस में से निकालेंगे, 9,000 में से, 10,000 में से नहीं, 9,000 में से। इसको माइनस करके बाकी जो 9,000 बचा है जो पार्टनर्स को पे करने के बराबर है, उसके ऊपर हमें यहाँ पे जो है इसका सेक्रीफाइस प्रोपोर्शनेट यहाँ पे लॉस जो वो निकाल के इसको डेबिट क्रेडिट करना है, ठीक है।
क्लियर है ये? ऐसे ही यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व है उसको भी ट्रीट करना है, क्योंकि उसमें भी थोड़ा सा डिफरेंस आता है। अब उसको कैसे ट्रीट करते हैं उसको देख लेते हैं। इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व, ठीक है, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व, मान लो इसका भी अमाउंट जो है, जो बैलेंस है वो 10,000 है। तो अब इसको हमें यहाँ पे ट्रीट करना है, या तो पार्टनर्स को ओल्ड रेशो में ये इसका बैलेंस डिस्ट्रीब्यूट कर देना है। अगर यहाँ पे इसको ख़त्म नहीं करना है तो उस केस में वही गेनिंग पार्टनर या सेक्रीफाइसिंग जो पार्टनर्स है उनके कैपिटल अकाउंट को डेबिट क्रेडिट करेंगे उनके प्रोपोर्शनेट लॉस के लिए, ठीक है। अब आपने यहाँ पे इसको बांटने से पहले, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व को बांटने से पहले आपने देखना है कि भाई जिस इन्वेस्टमेंट के लिए आपने ये रिजर्व बनाया है उसकी वैल्यू में कोई इंक्रीज डिक्रीज तो नहीं आई है। अगर कोई इंक्रीज डिक्रीज नहीं है, इन्वेस्टमेंट की वैल्यू में कोई चेंज नहीं है, उस केस में ये सारा का सारा यहाँ पे जो बैलेंस है ये पार्टनर्स को हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, ठीक है। अगर पहले वाली ऑप्शन चूज करते हैं तो उस केस में एंट्री क्या बनेगी? एंट्री हुई सेम, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन जो रिजर्व है वो खत्म हो रहा है और जो लाइबिलिटी खत्म होती है वो डेबिट और जो बढ़ती है वो क्रेडिट। तो उस केस में हम डाल देंगे investment fluctuation reserve account DR to partners capital account या पार्टनर्स करंट अकाउंट। तो उनकी ओल्ड रेशो में यहाँ पे जो है ये पूरा का पूरा रिजर्व जो है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, ठीक है। और अगर यहाँ पे ये रिजर्व हम ख़त्म नहीं करते हैं उस केस में गेनिंग पार्टनर्स, एंट्रियाँ सेम है, ठीक है, उनमें कोई डिफरेंस नहीं है। गेनिंग पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट या current account, capital current account DR to sacrificing partners capital account oblique current account, ठीक है। तो जो भी यहाँ पे इसका प्रोपोर्शनेट लॉस होगा सेक्रीफाइसिंग पार्टनर का, इसके अकाउंट में क्रेडिट और गेनिंग पार्टनर में डेबिट, ठीक है। बाकी निकालेंगे तो सेम प्रोसीजर सेम है। आपने पहले इनकी रेशो निकाल लेनी है कि किस रेशो में नुकसान हुआ है। तो जो भी इनकी यहाँ पे सेक्रीफाइसिंग रेशो होगी उसमें से यहाँ पे इस पार्टनर का उसके मुताबिक प्रोपोर्शनेट शेयर निकाल के गेनिंग पार्टनर के कैपिटल अकाउंट में डेबिट, इसके कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट, चाहे कैपिटल अकाउंट है चाहे करंट अकाउंट है, ठीक है। अब अगर मान लो यहाँ पे एक और केस ले लेते हैं कि भाई जिस इन्वेस्टमेंट के अगेंस्ट हमने यहाँ पे ये रिजर्व बनाया है, अब उसकी वैल्यू जो है 1000 कम हो गई। ठीक है, इन्वेस्टमेंट की वैल्यू 1000 कम हो गई तो नुकसान हो गया, लॉस हो गया। तो जब भी ये रिजर्व हम बांटेंगे तो पहले उस लॉस को इसमें से हम माइनस करेंगे और जो बाकी बचेगा उसको हम पार्टनर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। ठीक है, जैसे वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व का ट्रीटमेंट था, सेम लगभग कुछ ऐसा ही है, सिर्फ वहाँ पे क्या है कि वहाँ पे जो वर्कर्स को कंपनसेशन देनी है वो नहीं है। इसमें अगर इन्वेस्टमेंट की वैल्यू में डिक्रीज आने के कारण लॉस हुआ, उस लॉस को पहले इसमें से कवर करेंगे और जो बाकी रिजर्व बचेगा वो फिर हम पार्टनर्स को बांटेंगे। ठीक है, तो एंट्री क्या बनेगी? एंट्री तकरीबन सेम ऐसे बनेगी, investment fluctuation reserve account DR 10,000, इसके मुताबिक चलें। टू, सबसे पहले ये लॉस कवर करने की एंट्री, अगर इन्वेस्टमेंट की वैल्यू कम होती है जिसकी वजह से लॉस हुआ, तो अगर इन्वेस्टमेंट मेरी एसेट है, अगर उसकी वैल्यू बढ़ती है तो डेबिट, कम होती है तो क्या करेंगे, क्रेडिट। इन्वेस्टमेंट की वैल्यू 1000 रुपया कम हुई तो उसके लिए इन्वेस्टमेंट अकाउंट को क्या करेंगे, क्रेडिट टू इन्वेस्टमेंट अकाउंट। ये मान लो 10,000 यहाँ पे है, ये आ गया 1,000, और जो बाकी बच गया 9,000 वो पार्टनर्स को बांट देंगे, to partners capital account oblique current account. ठीक है, उनकी ओल्ड रेशो में यहाँ पे जो 9,000 है वो डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। ठीक है, ये इस तरीके से एंट्री कंप्लीट होती है। ठीक है, इसमें तीन अकाउंट है, ये लाइबिलिटी है, ये एसेट है, ये कैपिटल अकाउंट है। तो रूल क्या होता है इनका, मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। लाइबिलिटीज़ और कैपिटल का रूल है, जब जब वो बढ़ेंगी क्रेडिट, कम होंगी डेबिट। एसेट्स में बिल्कुल ऑपोजिट, एसेट बढ़ेंगी डेबिट, कम होगी तो क्रेडिट। यहाँ पे इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व खत्म हो रहा है, ये लाइबिलिटी है, लाइबिलिटी खत्म हो रही है तो डेबिट। दूसरा, हमें यहाँ पे जो लॉस हुआ है वो इसमें से हमने कवर करना है, वो लॉस जो है उसके कारण इन्वेस्टमेंट की वैल्यू कम होगी, इन्वेस्टमेंट को क्रेडिट। अब यहाँ पे बाकी जो रिजर्व बचा है वो हमने पार्टनर्स को बांटना है, उनके कैपिटल अकाउंट में या करंट अकाउंट में वहाँ पे क्रेडिट करना है, जिसकी वजह से उनकी कैपिटल बढ़ जाएगी। अगर कैपिटल बढ़ेगी तो क्रेडिट, कम होगी तो डेबिट। यहाँ पे बढ़ रही है इसलिए क्या कर दिया, क्रेडिट। ठीक है, ये एंट्री आ गई। और अगर हम ये रिजर्व नहीं बांटते हैं, अगर हम ये रिजर्व नहीं बांटते हैं, उस केस में यहाँ पे ये जो 9,000 है इसमें फिर हम यहाँ पे जो है सेक्रीफाइस करने वाले पार्टनर का प्रोपोर्शनेट लॉस निकालेंगे और वो यहाँ पे गेनिंग पार्टनर के कैपिटल अकाउंट में डेबिट और जो सेक्रीफाइस करने वाला पार्टनर होगा उसको क्या होगा, क्रेडिट। ठीक है, पहले केस में पूरा 10,000 में निकाल रहे हैं। दूसरे केस में क्या है, 9,000 पे, ठीक है। लॉस माइनस करने के बाद जो बचा है उसके मुताबिक हमें देखना है कि सेक्रीफाइस करने वाले पार्टनर को यहाँ पे कितनी कंपनसेशन मिलेगी। एंट्री सेम ऐसी होगी, सिर्फ अमाउंट में डिफरेंस आएगा, ठीक है। क्लियर है? दोनों केस आपको क्लियर नजर आ रहे हैं, पता लग रहा है इनमें दोनों में क्या डिफरेंस है कि अगर कोई लॉस नहीं है तो पूरे पूरे रिजर्व के अमाउंट को हमें ट्रीट करना है इसके अकॉर्डिंग, चाहे ये चाहे ये, दोनों में से कोई एक केस हमें अडॉप्ट करना है। और अगर लॉस हो रहा है तो पहले लॉस माइनस करना है, उसके बाद जो बचेगा फिर उसको उस अमाउंट को हमें यहाँ पे ट्रीट करना है। एंट्री सेम है, सिर्फ यहाँ पे लॉस वाली एंट्रीज में फालतू है। और दूसरा यहाँ पे जो दूसरा केस है कि अगर हम यहाँ पे रिजर्व नहीं बांटते हैं, बुक्स के अंदर उसका बैलेंस हम ख़त्म नहीं करते हैं, तो उस केस में गेनिंग पार्टनर को डेबिट और सेक्रीफाइस करने वाले पार्टनर को क्रेडिट। तो इस तरीके से यहाँ पे जो भी अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट होते हैं PARTNERSHIP फर्म के या रिजर्व के बैलेंस होते हैं तो उनको हम ट्रीट करते हैं अगर यहाँ पे नई PARTNERSHIP जो फॉर्म की जाती है, ठीक है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का टॉपिक। तो ऐसे ही हम यहाँ पे अगले सेशन में भी देखेंगे कि फॉर्म के अंदर और कौन कौन सी चेंजेस आई और उसको हम कैसे अकाउंटिंग ट्रीटमेंट देते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलेंगे अपने अगले सेशन में। Thank you very much.